पूर्व मंत्री अरुण जेटली और सुषमा स्वराज के बंगले आलीशान हैं, लेकिन मौजूदा मंत्रियों में से कोई भी वहां जाने को तैयार नहीं है। वास्तुदोष को लेकर बात है कि नकारात्मक माहौल की भी दलीलें दी जा रही है। जेटली का बंगला कृष्ण मेनन मार्ग पर है, उन्होंने उसे खाली कर दिया है, लेकिन अब तक किसी नए मंत्री ने वहां आशियाना नहीं बनाया है। इस बंगले में कांग्रेस नेता और पूर्व दूरसंचार मंत्री सुखराम ही रहे थे। वो टेलीकॉम घोटाले में फंस गए। अरुण जेटली की तबीयत बिगड़ गई। सपा के मुखिया मुलायम सिंह यादव भी कभी यहीं रहते थे, उन्हें भी बीमारियों ने जकड़ लिया। तभी से ये अफवाह है कि जो भी इस बंगले में रहता है या तो बीमार हो जाता है या किसी झमेले में फंस जाता है। मुलायम सिंह यादव ने तो इसमें पूजा पाठ और जोड़ तोड़ भी करवाए थे, लेकिन कुछ नहीं बदला। आंध्र प्रदेश से सांसद किशोर चंद्र देव ने भी यहाँ होने वाली परेशानियों का जिक्र किया था। उनके बारे में कहा जाता है कि वो किसी भी सरकारी बंगले में जाने से पहले वहाँ का वास्तु और दूसरी चीज़ों की जांच पड़ताल करवाते हैं, लेकिन इस वाले बंगले में उनके साथ भी गड़बड़ हुई थी। उनके पिता को पुरानी चोट थी, इसके बाद गंभीर हो गई। पिता की मौत के बाद उन्होंने ही बंगले को दोषी ठहराया। sushma swaraj के बंगले की कहानी भी कुछ ऐसी ही है। सी सेवन सिविल लाइन वाले इस बंगले में कोई नहीं जाना चाहता। मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की नज़र इस बंगले पर थी, लेकिन जब उन्होंने वास्तु विशेषज्ञ को बुलवाकर जांच करवाई तो वो भी यहां जाने से पीछे हट गए। फिर ये बंगला तरुण भनोट को दिया गया और उन्होंने भी अफवाहों के कारण यहां रहने से इनकार कर दिया।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.